Best badminton racket under 3000। 15 से ज्यादा रैकेट्स को साइड बाय साइड कंपेयर करने के बाद मैं आपको चार बेस्ट मॉडल रिकमेंड करूंगा 2000 से लेके 3000 के बजट में, जिनको आप डायरेक्टली परचेज कर सकते हो विदाउट एनी कंफ्यूजन। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट हो प्लीज कमेंट, दो घंटे में रिप्लाई मिल जाएगा। 2200 के बजट में योनिक्स ग्रेफाइट बहुत अच्छी चॉइस है। ग्रेफाइट टंगस्टन फ्रेम है इसमें, नैनो मैश नियो शाफ्ट मिल जाता है, आइसोमेट्रिक हेड शेप है, जिसका बेसिकली मतलब यह है कि जो आपका स्वीट स्पॉट है ना उसके चांसेस को इंक्रीज कर देता है। न्यू ग्रोमेट पैटर्न आपको मिल जाता है जो कि आपके स्ट्रेस और परफॉर्मेंस को मैक्सिमाइज करता है। कंट्रोल सपोर्ट कैप मिल जाती है, रोटेशनल जनरेटर सिस्टम है इसमें और G four rocket grip size है। वेट इसका बहुत ज्यादा कम है, 73 ग्राम, 4.1 स्टार रेटेड है, 837 से ज्यादा रेटिंग्स है, बाईस सौ इकसठ के बजट में करंटली अवेलेबल है, डू कंसीडर इट। इसी रेंज में एपेक्स वैनगार्ड 11 भी मिल जाता है, उसको भी कंसीडर कर सकते हो, ऑलमोस्ट सेम स्पेसिफिकेशन है। 2500 के बजट में लीनिंग एयरफोर्स 80 लाइट बहुत अच्छी चॉइस है, फुल हाई कार्बन ग्रेफाइट है, डायनेमिक ऑप्टिमम फ्रेम मिल जाता है, एरोटेक बीम सिस्टम है, हाई टेंसाइल स्लिम शाफ्ट है, S one racket grip size आपको मिलता है और 80 ग्राम इसका वेट है। 4.2 स्टार रेटेड है, 270 से ज्यादा रेटिंग्स है, 5500 के बजट में डू कंसीडर इट। इसी रेंज में योनिक्स ग्रेफाइट 29 LT 2500 के बजट में और लीनिक्स एयरफोर्स 77 G2 भी देखने को मिलता है, उनको भी कंसीडर जरूर करना। और तीन हजार इकतीस सौ के बजट में Yonex new muscle MP fifty five आपको मिलता है, जो कि कार्बन ग्रेफाइट फ्रेम के साथ आता है और मसल पावर फ्रेम के साथ आता है, जो कि टोटल स्ट्रेंथ को यूनाइट करके आपके परफॉर्मेंस को और ज्यादा इंक्रीज करने की कोशिश करता है। हाई टेंशन सपोर्ट है, बिल्ट इन टी ज्वाइंट आपको मिल जाता है, आइसोमेट्रिक हेड शाफ्ट है और न्यू ग्रोमेट पैटर्न आपको देखने को मिल जाता है, जो कि स्ट्रेस को रिमूव करता है और परफॉर्मेंस बढ़ाता है। कंट्रोल सपोर्ट कैप है, G four racket grip size के साथ आता है और वेट इसका 83 ग्राम का है। 4.2 स्टार रेटेड, 8300 से ज्यादा रेटिंग्स है, बता रहा है ये वन ऑफ द बेस्ट है और इकतीस सौ चौरानवे में अवेलेबल है, डू कंसीडर इट। इसी रेंज में आपको लीनिंग विंड लाइट 700 भी देखने को मिल जाता है, उसको भी कंसीडर जरूर करना है। अभी भी कंफ्यूजन है ना, 3000 के बजट में Yonex muscle MP fifty five best choice है, 2500 के बजट में Li-Ning air force 80 light, Yonex graphite 29 LT, Li-Ning air force 77 G2, इन तीनों में से कोई भी कंसीडर कर लो। 2200 के बजट में Yonex graphite, Apex Vanguard 11 कोई भी एक कंसीडर कर लो, बेस्ट है।